Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट बात बतानी है, ठीक है। अगर आप कोलैबोरेशन करते हो, ठीक है, तो कभी-कभी आपके पास ब्रांड खुद भी मैसेज करते हैं, ठीक है, कोलैब करने के लिए आपके साथ। तो कैसे पता लगा सकते हो रियल मैसेज है या फिर Fake मैसेज है, क्योंकि आजकल फ्रॉड्स भी होते हैं काफ़ी सारे। तो वही सारी बातें आज की वीडियो में करेंगे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात बता दूं आपको, अगर ब्रांड आपको कोई मैसेज करता है, ठीक है, तो पहले देखा करो कि मैसेज कहाँ से आ रहा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल चलो बताता हूँ मैं अपनी मेल आईडी खोल के, ठीक है। देखो ये जैसे है मेरे पास आया हुआ है कोलैबोरेशन के लिए मेल, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो इस कोलैबोरेशन मेल्स आया हुआ है मेरे पास, ठीक है। तो ये देखो कहाँ से आया हुआ है, पहले मेल आईडी चेक करो, देखो ये मेल यहाँ से आया हुआ है, ठीक है। तो अगर नॉर्मली मेल जो आता है लिखा होता है जैसे at the rate Gmail dot com या फिर at the rate Yahoo dot com, तो उस टाइप के कोलैबोरेशन मत क्या करो, क्योंकि अगर ब्रांड्स का ऑफिशियली मेल आईडी होता है, ठीक है, अगर ऑफिशियली आईडी से कोलैबोरेशन आया हुआ है आपके पास, ठीक है, तो आप कोलैबोरेशन कर सकते हो, ठीक है। बट फिर भी पूरा मतलब टर्म एंड कंडीशन अच्छे से पढ़ लिया करो, उसके बाद कोलैबोरेशन किया करो, ठीक है। जैसे कि ये रियल है, ठीक है। अब Fake कोलैबोरेशन कौन सा होता है, ठीक है। Fake कोलैबोरेशन जैसे कि चलो ये वाला बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि ये आया हुआ है, ठीक है, बट ये Fake नहीं है, रियल ही है, ठीक है। इसका मतलब इन्होंने मतलब पीआर एजेंसी के थ्रू मैसेज किया हुआ है। बट फिर भी अगर आपके पास इस टाइप के मैसेज आए, ठीक है, at the rate Gmail dot com, तो पूरे अच्छे से पहले टर्म एंड कंडीशन को अच्छे से पढ़ लिया करो, उसके बाद कोलैबोरेशन किया करो, ठीक है। तो इन्होंने ये बोला है जैसे कि मुझे एक प्रोडक्ट मतलब आपको हम ऑर्डर करना होगा जिसकी हम कॉस्ट हम आपको पहले से आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको वो प्रोडक्ट का रिव्यू देना है और स्टोरी वगैरह पे लगानी है, ठीक है। तो ये है। अगर कोई ब्रांड आपसे मांगता है ओटीपी वगैरह या फिर बैंक के पासबुक या फिर कुछ भी मतलब जो होता है बैंक अकाउंट से रिलेटेड या फिर पर्सनल इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड, तो मत दिया करो। अगर पेटीएम नंबर है आपके पास, अगर पेटीएम यूज़ करते हो तो आप पेटीएम नंबर दे देना, ठीक है। बट ओटीपी वगैरह कभी भी किसी ब्रांड को मत दे बताया करो, ठीक है। इससे आपका INSTAGRAM भी हैक हो सकता है और आपका बैंक अकाउंट डिटेल्स भी हैक हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए एकदम अच्छे से कोलैबोरेशन करो, ठीक है, और केयरफुल रह के कोलैबोरेशन करो, ठीक है। तो कुछ Fake मेल्स भी आते हैं मेरे पास, ठीक है, तो मैं अच्छे से पहले पढ़ लेता हूँ, फिर उसके बाद कोलैबोरेशन करता हूँ मैं, ठीक है। वैसे ही आप भी अगर कुछ समझना है तो पूछ लेना, ठीक है, लेकिन Fake कोलैबोरेशन मत करना, नहीं तो आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, ठीक है। इसलिए प्लीज़ सेफ से कोलैबोरेशन करना, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस यही छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी, बट बहुत काम की इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। So thank you so much for watching this video and please like subscribe and share जरूर कर देना अगर वीडियो पसंद आए तो।
और शेयर तो ज़रूर कर ही देना, बिकॉज काफ़ी सारे लोग के पास फ्रॉड मेल भी आते हैं, ठीक है। तो सेफ रहेंगे और एकदम जेन्युइन कोलैबोरेशन करेंगे, ठीक है, Fake कोलैबोरेशन नहीं करेंगे ताकि उनके साथ कहीं फ्रॉड ना हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। So thank you so much.